पिर आपका स्वागत है पीटीसी न्यूज अरियाना देख रहा है आप अगली खबर अब करनाल से है करनाल में डीटीपी विक्रम सिंग के मामले में विजिलिंस की कारवाई लगाता जारी है हाल ही में आरोपी डीटीपी को विजिलिंस ने कोट में पेश किया था जिसके बाद उसे तीन दिन के रिमांट पर भेजा गया और इस बीच विजिलिंस ने एक तहसीलदार राजबक्ष को भी गिरफतार किया है कई घंटों की पूछताच के बाद आरोपी तहसीलदार के खलाब भी बरश्टाचार का केस दर्ज कर गिरफतारी कर ली गई है इससे पहले रिमांट के दोरान डीटीपी ने तहसीलदार से साड़े चौदा लाख रुपए की साड़े चौदा लाख रुपए एनोसी के नाम पर देने का बयान दिया था जिस आधार पर तहसीलदार को हिरासत में लिया गया विजिनेंथ इंस्पेक्टर ने बताया कि आरोपी डीटीपी और आरोपी तहसीलदार दोनों ही रिश्वत का काम मिल कर करते थे और दोनों से अब पूछताच का दोर जाली है जो हमने ये डीटीपी सब आपको पहले गिरिफतार किया है उसी मुकदमे में तहसीलदार राजबक्ष को गिरिफतार किया गया है और जो हमारे को DTP करनाल ने बताया उसमें अपने इन्वेस्टिकेशन को दोरान कि राजबक्ष के थू भी जैसे इनके पास राजबक्ष के पास कुछ लोग आ जाते थे अपनी NOC करवाने के लिए तो वो उनको NOC के लिए उनके पास चले जाते थे और जो पेमेंट होती थी वो इनके थू देते थे ऐसे जैसे DTP सहबके पास कोई आता था और उसका registry pending रहती थी तो वो अपना इनके पास लाके registry करवा देते थे और जो भी payment उसके हिसाब से उनके यापस की बंगती थी, वो उनको पे करते थे, बेसिकली एक दूसरे से मिल के इस बात काम को किया जा रहा था, रिश्वत की राशी इनके लिए वो कलेक्ट कर रहे थे, उनके लिए ये कलेक्ट कर रहे थे, तो इसलिए आज फिर उनको गरतारी